हम एंट्री करने वाले हैं अभी गधाशा के दुकान में और यह देख सकते हैं आप कितना बड़ा महराब बना हुआ है यह गेट का और आगे का जो महराब वो तूट चुका है यह देखिए गेट तूट चुका है जैसे के परतीत हो रहा है यह और बहुत सारा यह इस तरह का पत्था लगा हुआ होगा जब यह अपनी असली शगल में होगा आज सो बस निशानात है यह देखिए और यहां से इसके अंदर एंट्री होती है और जो इसका फर्स है वो तो काफी मतलब अच्छा लग रहा है और यह देखिए महराब काफी वंडर्फुल ह है साइड में अगर जाएंगे हम तो इस तरह की यह देखिए यह महराबे बनी हुई है और आगे तक और यह देख सकते हैं अब गेट किस तरह का है और अंदर की तरफ यहां से एंट्री होती है इस में और यहां से आजी आजी है और यह देखिए इसका लास्ट वॉल है लास्ट दिवार है और अंदर की तरफ काफी रास्ते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यह और यहां से अंदर ही अंदर हम निकल सकते हैं इस तरह से यह देखिए और यहां से देखिए इसका जो यह टुरु आर्च बड़ा है महराब काफी ऊचा है काफी बड़ा है और इधर की साइट अगर हम जाएंगे तो इसका मेन गेट आजाएगा यह देखिए इसका रहां से यहां से भी एंट्री कर सकते हैं लेकिन ताला लगा हुआ है और यह बाहर की साइट है यह देखिए दोरे जदीद में आपने बहुत सारे मॉल देखे हूंगे दुकाने देखी हूंगी किराना स्टोर देखे हूंगे यह फिर छोटे मुटे जो मॉल होते हैं मार्ट होते है वो देखे होंगे यह 500 साल पुराना मौल यह देख सकते हैं आप इस का अर्गेटेक्चर किस तरह का है हाला कि आज निशानात बागी है मैं आपको इसकी दुगाने दिखाता हूँ किस तरह की है कैसी है यह गदेशा की दुगान है इससे पहले हम गदेशा के महल में गए थे जहाज महल के परिसर में लास्ट में तो यह उनी की दुगाने गदेशा की मालवा सल्तनत में जब खेल जी वन्स आया था यानि पहले सुल्तान खेल जी बेटे थे 1436 में महमुशा खेल जी इनका इंतिकाल हो जाता है 1489 में उसके बाद गद्दी पर बैटते हैं गयासुदी महमुशा खेल जी का पर पोता बैटता है गद्दी के उपर यानि गयासुदीन खेल जी का पोता गद्दी पर बैटता है उसका नाम होता है महमुशा सेकंड खेल जी तो उसके दोर में जो है सल्तनत यहां की मतलब बिगड़ गए थी वो इतना ताकतवर शाशक नहीं था त और पीछे की तरफ जैसे मौल में गेट होते हैं ना बड़े बड़े उसी तरह का देखे गेट बना हुआ ये टुरवार्च जिसे महराब कहते हैं और ये देखे पीछे की तरफ ये रही एक दुकान और ऐसे अगर हम पीछे की तरफ आएंगे इस तरह से तो एक दुकान और ये जो mall था ये था गधेशा का गधेशा जो थे उनके अंडर में थी ये जगा और यहीं पर मतलब लोगों ने अपने दुकाने खुल रखे थी ये देख सकते हैं आप इसका पूरा architecture और पूरा लुक ये देखिए गधेशा के दुकान जगर हम देखेंगे इसका architecture और के हुए हैं और आर्च बना हुआ है महराब बनी हुई है ये देखिए अब इसके उपर की तरफ चलते हैं मध्यकाली न्यूग में मांडवगड़ की जो आबादी थी वह 9,00,00,00 लोगों के अबादी रहती थी सल्तनत में तो जितने भी लोग थे सल्तनत में पूरी सल्तनत को राशन यही गदेशा सब लाए करते थे 9,00,00,00 लोगों को इसके अलावों कोई दुकान नहीं थी पूरे मंडवगड़ के अंदर यही से पूरी सल्तनत के लिए राशन जाता था जो भी सल्तनत के अंदर लोग आते थे यानि 9,00,00 लोगों किया वादी इससे पहले हमने लुबा था दाई का मकबरा दाई उस दोर में जो हैं डॉक्टर नहीं हुआ करती थी यानि वो डॉक्टर थी लास्ट परिसर में आ चुके हैं यह देखे यहाँ पर कुछ निशानात बाकी हैं जैसे कि आप देख सकते हैं जो इंट लगी हुई थी वो बाकी है और यह आग लुक्र में इस तरह का मतलब लुक होगा यहाँ पर जरूर यहाँ पर डेकुरेशन होगी बहुत सारी और यह देख सकते हैं आप इसका लास्ट फेस यह देखिए तो यह बड़ी दुकानी होंगी यह वाली जहाँ पर अभी हम हैं और बागी के जो आगे की दुकानी हैं व कि इस दौर में थे और इनको बादी में लिवितिक का देशा और उनकी दुकान थी और पूरी सल्तनत को यही रासन सप्लाई करते थे और भी बहुत सारी दुकानी थी इसके अंदर तो यह था 500 साल पुराना मॉल जिसे हम कह सकते हैं तो यह देखिए मॉल का जो महराब है ना कोई सपोर्ट है ना कुछ है बस वैसे ही महराब बनी हुए देख सकते हैं तो यह वीडियो देखके आपको कैसे लगा कमेंट वज़ों बताना हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइप करना मांडव गड़ में हमें चार दिन होगा गूमते वे यह इन दौर से जो है 100 किलोमेटर दूर है मांडव जो के मालवा सल्तनत की राजधानी हुआ करता था और जो यहां पर सल्तनत बनी हैं और जो बिगणी हैं उनके निशानात आप पूरे देख सकते हो आज भी तो बहुत सारी चीज़े हैं यहां पर देखने के लिए पूरा इस्टोरिकल पहले से मांडव गड़ या मांडव आज के दौर में से मांडव कर जाता है लेकिन एक दौर मेंसे मांडव कर कहा जाता था सुल्तानों के दौर में से शादिाबाद कहा जाता था आनन्द के नंग्री City of joy क्योंकि इसके अंदर इतने moments बने हैं इतनी इमार्त सब्सक्राइब कर दो शेयर कर दो वीडियो को मिलते रहेंगे ऐसी अपडेट आपको थेंकी सो मच यहां तक वीडियो देखने के लिए और 500 साल पुराना मौल एक गदेशा का मौल और आप अगर गुमने के लिए आओ और यह पीछे की तरह पे अंध्यली बाबडी आज बिस बाब लिया है तो थेंक्यू सो मच भाय शब्सक्राइबड़ाद।